हेलो डियर स्टूडेंट्स आज से हम शुरू कर रहे हैं क्लास वन हिंदी की वर्कशीट सीरीज़। हमारा पहला पार्ट है मीना का परिवार। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, चित्र देखकर नाम लिखिए। यहाँ पर आपको कुछ चित्र दिखाए गए हैं, आपको उनको पहचानना है और उनका नाम बताना है। तो पहला चित्र बताइए, ये क्या है? इसमें घर के सारे ही सदस्य एक साथ हैं तो सभी सदस्यों को एक साथ कहा जाता है परिवार। और ये ये है गमला, ये फल, इसको क्या कहेंगे? किवाड़ या फिर दरवाज़ा भी कह सकते हैं। प्रश्न नंबर दो है, मीना के परिवार में कौन कौन है? चित्र देखकर नाम लिखिए। तो इस चित्र को आप ध्यान से देखेंगे और गिनकर बताएँगे कि मीना के परिवार में कौन कौन है। सबसे पहले मीना खुद है, फिर उसका एक छोटा भाई दिवाकर है, ये दादाजी हैं, दादी माँ हैं, ये माँ है, पिता हैं और ये चाचा जी हैं। तो इनका आप यहाँ पर नाम लिखेंगे। सबसे पहले मीना, फिर दिवाकर, फिर दादाजी, दादी माँ, माँ, पिता और चाचा जी। प्रश्न नंबर तीन है, हिंदी में एक से पाँच तक गिनती लिखो। तो ये जो हमने गिनती देखी है, ये मैथ्स में हम लिखते हैं। हिंदी में लिखने का तरीका दूसरा है। एक हम अंक में लिखते हैं, एक हम शब्दों में लिखते हैं। तो दोनों ही लिखेंगे। एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार, पाँच पाँच। तो ये आप लिखना सीखेंगे, ये अंक में है और ये शब्दों में है। अगला प्रश्न है, छोटी ई और बड़ी ई की मात्रा वाले शब्दों को अलग अलग करके लिखिए। तो यहाँ आपको कुछ शब्द दिए गए हैं जिसमें कुछ में छोटी ई की मात्रा लगी हुई है और कुछ में बड़ी ई की मात्रा लगी हुई है। आपको उनको अलग अलग करना है। चलिए पहले ये देखते हैं छोटी ई की मात्रा कैसे लगती है। छोटी ई की मात्रा लगती है पहले और बड़ी ई की मात्रा लगती है बाद में। तो पहचानना बहुत आसान है। पहले हम छोटी ई की देखते हैं। तो मीना मीना में क्या है? पीछे है मात्रा, तो मीना आएगा बड़ी ई में। फिर परिवार परिवार में र पे मात्रा छोटी है तो यहाँ लिखेंगे। दादी दादी में बड़ी ई की मात्रा है। पिता छोटी ई की, दिवाकर में द पे भी छोटी ई की मात्रा है। दादाजी में ज पे बड़ी ई की मात्रा है। चाचा जी में भी बड़ी ई की मात्रा है। तीन तीन में भी बड़ी ई की मात्रा है। किवाड़ में छोटी ई की और छिप में भी छोटी ई की। तो आप छोटी ई की यहाँ लिखेंगे, बड़ी ई की यहाँ लिखेंगे। अब है आ की मात्रा वाले कोई चार शब्द लिखिए। तो जो पाठ में शब्द आए हैं उसमें बहुत सारे शब्दों में आ की मात्रा है, तो हम लिख सकते हैं जिसमें आ की मात्रा आती है, जैसे दादा, चाचा, मामा और नाना।
अगला प्रश्न है, लिंग बदलिए। मामा मामा को हम लिखेंगे मामी, नाना, नानी, चाचा, चाची, पिता, माँ, दादा, दादी, भाई, बहन। तो ये आपको याद करना है। अगला प्रश्न है, चित्र देखकर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इस चित्र को आप ध्यान से देखेंगे और प्रश्नों के उत्तर देंगे। तो पहला प्रश्न देखते हैं, क्या पूछा है? मीना के पिता और दादाजी क्या कर रहे हैं? तो चित्र में देखिए, दोनों पौधों को पानी दे रहे हैं। तो हम लिखेंगे, मीना के पिता और दादाजी, यहाँ तक तो सेम आएगा। क्या की जगह पे हम लिखेंगे, पौधों को पानी दे रहे हैं। तो इसको आप याद करेंगे। अगला प्रश्न है, दादी और माँ क्या कर रही हैं? तो चित्र में देखिए, दोनों फल काट रही हैं। तो इसको लिखेंगे, दादी और माँ फल काट रही हैं। अगला प्रश्न है, चित्र में कितने गमले दिखाई दे रहे हैं? तो चित्र को देखो ध्यान से, एक, दो, तीन। तो इसको लिखेंगे, चित्र में कितने की जगह आएगा? तीन गमले दिखाई दे रहे हैं। अगला प्रश्न है, चित्र में चश्मा किस किस ने पहना है? चलिए देख लेते हैं। दादाजी ने चश्मा लगाया है, ये चाचा जी ने लगाया है और दादी माँ ने लगाया है। तो किस किस ने पहना है? चित्र में चश्मा दादाजी, दादी माँ और चाचा जी ने पहना है। अगला प्रश्न है, हम फल किससे काटते हैं? तो आपने अपनी मम्मी को देखा होगा, किससे काटते हैं हम फल? चाकू से। तो हम लिखेंगे, हम फल चाकू से काटते हैं। अगला प्रश्न है, पौधों पर कुल कितने फूल लगे हैं? चलिए फूलों को गिनते हैं। तीन फूल इस पौधे पर हैं और दो इस पर, तो कुल मिलाकर हो गए पांच फूल। तो यहाँ लिखेंगे, पौधों पर कुल पांच फूल लगे हैं। अच्छा, दिवाकर किसके कंधे पर बैठा है? चित्र को फिर से देखिए, ये दिवाकर के चाचा जी हैं। तो यहाँ लिखेंगे, दिवाकर चाचा जी के कंधे पर बैठा है। ठीक है, तो ये सारे ही प्रश्न आपको अच्छे से याद करने हैं। अगला प्रश्न है, सही स्थान पर बिंदु लगाइए। तो बिंदु दो तरीके से लगाया जाता है, एक लाइन के ऊपर और एक अक्षर के नीचे, ऐसे। तो जो ऊपर लगता है उसको हम अनुस्वार कहते हैं, उसमें जो आवाज़ आती है वो नाक से आती है। और जो नीचे लगता है उसको हम कहते हैं नुक्ता। क्या कहेंगे? नुक्ता। तो दोनों होते बिंदु ही हैं, तो हमको दोनों ही देखने हैं कहाँ पर क्या आएगा। पहला देखिए है, तो है पे आएगा बिंदु ऊपर, बन जाएगा हैं। आनंद, आनंद तो कुछ नहीं होता है, आनंद होता है तो न के ऊपर लग जाएगा। फिर है किवाड़, अब किवाड़ में बिंदु आता है नीचे और इसको बोला जाता है नुक्ता। ऐसे ही जोर जोर, तो जोर तो कोई शब्द ही नहीं होता है, जोर होता है तो ज के नीचे आएगा और इसको बोलेंगे नुक्ता। फिर गमलो, तो बिंदु आएगा ल के ऊपर। फिर है बातें तो बातें होती हैं तो त पे बिंदु आ जाएगा। ऐसे ही सही स्थान पर चंद्र बिंदु लगाइए। अब चंद्र बिंदु क्या होता है? ये लाइन के ऊपर ही लगता है, ऐसे चांद की शेप होती है और एक बिंदु होता है, इसलिए इसको चंद्र बिंदु बोला जाता है। चंद्र मतलब चांद और बिंदु, ठीक है। इसमें जो आवाज़ आती है वो नाक से आती है और बिंदु से थोड़ी ज़्यादा आती है। तो चंद्र बिंदु देखते हैं कहाँ कहाँ लगेगा। तो ये है माँ, माँ पे चंद्र बिंदु लगाएंगे तो बन जाएगी माँ। जहाँ, जहाँ नहीं होता, जहाँ होता है तो हाँ पे लग जाएगा। ढूंढ, ढूंढ होता है। पकाएं, ए पे लग जाएगा। खाएं, लाएंगे, तो यहाँ सब ए पे लगेगा। प्यालिया, प्यालिया नहीं होता, प्यालियाँ होती है। Then तालियाँ, तो यहाँ पे लग जाएगा। मनाएंगे ए पर और खाएंगे ए पर। तो ये चंद्र बिंदु आपको लगाना सीखना है। तो ये थी हमारी पाठ एक की वर्कशीट। मिलते हैं अगली वर्कशीट में, तब तक स्वस्थ रहिए, सीखते रहिए।